आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं दशमलव Fraction के बारे में, यानी दशमलव भिन्न के बारे में, decimal fraction के बारे में। सबसे पहले हम इसके कंसेप्ट को समझते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को हल करते हैं। यदि अगर इस प्रश्न के बारे में हम बात करें तो इस प्रश्न का आंसर है ये, सिर्फ आपको इतना ही टाइम लगेगा, लेकिन इससे पहले जो कॉन्सेप्ट है इसका, इसको समझना है। एक बार एक क्वेश्चन के लिए कॉन्सेप्ट समझते हैं, उसके बाद क्वेश्चन सेकंड्स में बनाएंगे। देखिए क्या दे रखा है ये जीरो दशमलव पाँच पाँच पाँच, और ये डैश डैश जो दे रखा है इसका मतलब ये है कि ये वैल्यू जो है वो इनफाइनाइट तक लिखी हुई है, अनंत तक लिखी हुई है। तो अब इसको हमें कस्टमाइज करना है। हम पढ़ रहे हैं दशमलव भिन्न। कस्टमाइज करने का मतलब क्या होता है, एक सिंबल होता है, इसको बोलते हैं, इसको बार बोलते हैं। अब हमें इसको बार के रूप में प्रदर्शित करना है, निरूपित करना है। तो क्या करेंगे, x बराबर हमने ये वाली वैल्यू मान ली, x बराबर ये वाली वैल्यू हो गई। दोनों ओर 10 से गुणा करेंगे, दोनों जो ओर है एल एफ लेफ्ट साइड और राइट साइड, 10 से गुणा इधर भी करेंगे और 10 से गुणा इधर भी करेंगे, तो उसका मतलब दोनों ओर बैलेंस रहेगा, ना कुछ बढ़ेगा ना कुछ घटेगा। 10 से गुणा करने पर कितना हो जाएगा ये दस एक्स is equal to गुणा दस। अब देखिए समझते हैं, अगर दशमलव पांच की गुणा हम दस से कर दें तो कितना हो जाएगा पांच। ऐसे ही अगर हम यहां से ये दशमलव पांच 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 जो वैल्यू आ रही है, एक दशमलव पांच की गुणा अगर हमने पांच से, दशमलव पांच की गुणा अगर हमने दस से कर दी तो कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। यानी इस पूरी वैल्यू में हमने एक दशमलव पांच की गुणा दस से करेंगे तो कितना हो जाएगा, पांच, और बाकी की वैल्यू तो ऐसी की ऐसी रह जाएगी ये, और इधर कितना रहेगा दस एक्स। अब देखिए इस वाली वैल्यू को देखिए, ये दशमलव से बाद वाली, दशमलव से बाद वाली जो वैल्यू है इसको हमने क्या मान रखा है, एक्स मान रखा है। तो पांच दशमलव पांच जो लिखा हुआ है इसको हम कैसे भी लिख सकते हैं, इस तरीके से, पांच प्लस दशमलव पांच। तो अगर हम इसको यहां पे लिखें तो किस तरीके से लिखा जा सकता है, दस एक्स बराबर पांच प्लस ये। अब इस वाली वैल्यू का जो मान है वो कितना रखा जा सकता है, एक्स, तो कितना हो जाएगा दस एक्स बराबर पांच प्लस एक्स। ये एक्स की वैल्यू इधर आएगी तो कितना रह जाएगा नौ एक्स, और ये कितना हो जाएगा पांच, एक्स बराबर कितना आ जाएगा पांच बटे नौ। इतना काम। अब देखो मैं आपको समझाता हूं कि ये सब कुछ आपको करने की जरूरत नहीं है, आपको ये देखना है कि जितनी संख्या रिपीट हो रही है इसको किस तरीके से लिखा जा सकता है।
कस्टमाइज करने का मतलब ये होता है कि हमने इस पर पाँच लिखा और दशमलव लगाया, दशमलव तो है ही, जितनी संख्या रिपीट हो रही है उतनी संख्याओं पर इस तरीके से ये लाइन बना देते हैं। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, और इस सवाल का मतलब क्या है, ये है पांच बटे नौ। जितनी संख्या पर ये बार लगा होगा दशमलव में, सबसे पहले हमने ये संख्या लिख ली, इसके बाद भाग का चिन्ह लगाया, जितनी संख्या पे बार लग रहा है, एक संख्या पे लग रहा है बार, तो इसका मतलब हमने एक बार नीचे नौ लिख देना है। अगर मान लीजिए किसी वजह से ये होता प्रश्न दशमलव पाँच सात और ऐसे बार लगा हुआ होता, तब हमारा आंसर क्या आ जाता, 57 और डिवाइडेड बाई जितनी संख्याओं पे बार लगा है उतनी ही बार नीचे नौ लिख देंगे, ये आंसर हो जाएगा। बस इसी कॉन्सेप्ट पे हम सारे सवालों को हल करेंगे। अब यहां पर वैरायटी बदल बदल के देखने को मिलेगी, कभी लगेगा कि एक ही संख्या पे बार दे रखा है, कभी लगेगा दो संख्याओं पे बार दे रखा है, कुछ संख्या यहाँ पर छूटी हुई भी होंगी। तो जो वैरायटी बदल बदल के सवाल दे रखे होंगे आगे उनको देखेंगे। फिलहाल अभी ये समझना है इस प्रश्न में क्या दे रखा था कि इसको साधारण भिन्न में अगर बदलेंगे तो कैसे बदला जाएगा। तो हमने क्या काम किया, जो यहाँ पर संख्या दे रखी है पांच पांच, ये रिपीट हो रहा है बार बार, इनफाइनाइट तक है, तो हमने वो संख्या लिख ली और इसके नीचे एक बार नौ लिख दिया और आंसर आ गया। बस इतना काम, यानी एक सेकंड भी नहीं लगना है इस तरीके के क्वेश्चन में आपके लिए। ये आपको केवल समझाने के लिए कॉन्सेप्ट है कि आखिर नौ ही नीचे क्यों आता है। आपके मन में ये डाउट आ सकता था, इसलिए आपको समझाया कि नौ ही क्यों आया, सात क्यों नहीं आया, छह क्यों नहीं आया, पांच क्यों नहीं आया। नौ ही हर बार इसलिए आएगा कि जब आप यहां से ये वाली वैल्यू को x रखेंगे तो हमेशा इधर दस एक्स होगा, और वो जब वैल्यू घटाई जाएगी तो वो नौ एक्स के रूप में ही आएगी, चाहे यह संख्या कुछ भी होती, पांच हो, चार हो, तीन हो, कुछ भी होगी, हमेशा नीचे नौ के डिजिट्स के रूप में ही वैल्यू आएगी। अब एक एक करके इनके और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब जो क्वेश्चन है ये कह रहा है पॉइंट टू फाइव बार, इसको क्या बोलते हैं सिंबल को, बार, किस साधारण भिन्न के बराबर है। अब आप अब तक ये समझ गए होंगे कि ये वाला सवाल कितनी देर का है। आपको क्या काम करना है, अगर हम देखें इनफाइनाइट वैल्यू के रूप में लिखा होता तो ये किस तरीके से लिखा होता, ये ऐसे करके लिखा हुआ होता, ऐसे करके। लेकिन हमसे सवाल पूछा है कि इसको साधारण भिन्न के में बदलना है, किसके बराबर होगा, तो हमने ये संख्या जिस पर बार लिखा है वो ऐसे का ऐसे लिख लिया, और इसके नीचे जितने बार ये बार लगा हुआ है, जितनी डिजिट पर, उतने बार नौ लिख लिया, और यही आंसर बन गया। अगर यहाँ पर कैलकुलेशन हो सकती है, इसका और सरलतम रूप निकाला जा सकता है या कुछ और संख्या कॉमन हो सकती है तो उसको काट पीट कर देते हैं, लेकिन यहाँ कुछ भी कॉमन नहीं है तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन तीसरा वाला, पच्चीस बटे निन्यानवे।
अब देखिए क्वेश्चन, यहां पर जो संख्या रिपीट हो रही है, देखिए चार तो एक बार लिखा हुआ है और रिपीट संख्या कौन सी हो रही है, सात सात के रूप में हो रही है। तो अगर इसको हम बार के रूप में लिखें तो किस तरीके से लिखा जा सकता है, जितनी संख्या यानी जो संख्या बार बार रिपीट होगी उसी संख्या पर यह हमें रेखा यानी बार का चिन्ह लगाना होता है। अब हमें इसको बदलना है किसमें, भिन्न में। तो देखिए इसके लिए क्या काम करना है, जो डिजिट्स हैं चार और सात वो तो ऐसे ही लिख लिए, जितनी संख्या पर बार नहीं लगा हुआ होगा वो संख्या इसमें से घटाएंगे। देखिए सैतालीस लिखा हुआ है तो सैतालीस लिख लिया, सात पे बार है चार पर नहीं है तो जिस संख्या पर बार नहीं होगा वो संख्या हमने लिख ली। और नीचे यहां पर जितनी संख्याओं पर बार है, देखिए दो संख्या है, दो डिजिट है, चार है और सात है, एक पर बार है तो एक बार नौ लिख दिया, और जितने पर बार नहीं है, एक संख्या पर बार नहीं है उतना शून्य लिख दिया। तो आंसर क्या आ जाएगा, सैतालीस में से चार घटाए तो तैतालीस और डिवाइडेड बाई नाइन्टी। कैलकुलेट कुछ कॉमन है नहीं तो आंसर आपका क्या मिल जाएगा, ऑप्शन तीसरा वाला। देखिए फिर से समझिए, जितनी संख्याओं पर बार लगा होगा, सबसे पहले हमने तो वो संख्या लिख ली पूरी जो संख्या है वो, फिर यहां देखेंगे जिस संख्या पर बार नहीं लगा है वो वाली संख्या उसमें से घटाई जाएगी, घटा दिया। जितनी संख्या पे बार लगा है, अगर एक संख्या पे बार लिखा है तो एक ही बार हमने यहां पर नौ लिखेंगे, जिस संख्या पर बार नहीं है यानी जितनी संख्याओं पर बार नहीं है उतनी संख्या शून्य के रूप में लिख दी जाएंगी और कैलकुलेट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड, ज्यादा से ज्यादा पांच सेकंड में क्वेश्चन हल हो जाते हैं। रेलवे के एग्जामों में ऐसे क्वेश्चन आपको जरूर देखने के लिए मिलेंगे। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपका एक दशमलव तीन छह बार किस साधारण भिन्न के बराबर होगा, कितना है एक दशमलव तीन छह बार, कैसे लिखा जा सकता है इसको, एक प्लस दशमलव तीन छह बार। तो देखिए एक में तो हमें कुछ भी नया काम नहीं करना, हमें इसको कन्वर्ट करना है भिन्न के रूप में। तो दशमलव तीन छह बार को कैसे लिख सकते हैं, थ्री सिक्स लिख लिया और डिवाइड के रूप में जितनी संख्याओं पर बार लिखा हुआ है उतनी बार नीचे हमने नौ लिख लिया तो निन्यानवे हो गया। जो कॉमन है वो निकाल देंगे, कितने से कट जाएगा, नौ से, तो नौ चौक छत्तीस और ये कितना हो जाएगा ग्यारह, कितना आ गया इसका मतलब चार बटे ग्यारह। अब ये चार बटे ग्यारह जो वैल्यू है ये किसमें जोड़ देंगे, एक में, तो एक प्लस चार बटे ग्यारह कितना हो जाएगा, ग्यारह एक ग्यारह और चार, पंद्रह बटे ग्यारह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन पहला वाला, फर्स्ट ऑप्शन। क्वेश्चन आपका अट्ठारह दशमलव चार आठ चार आठ चार आठ को पी बटे क्यू के रूप में लिखना है, यानी भिन्न के ही रूप में लिखना है। तो देखिए अभी जो हमने सवाल किया था सेम उसी सवाल की प्रोसेस करेंगे कि अट्ठारह दशमलव कितना है, four eight four eight four eight, यानी ये डिजिट जो है ये वाले रिपीट हो रहे हैं। तो हमने यहाँ क्या काम किया, ये बार लगा दिया। अब हमें कन्वर्ट जो करना है भिन्न के रूप में दशमलव चार आठ वाली संख्या को ही करना है, बाकी तो अट्ठारह तो हम इसमें बाद में ऐड कर देंगे। तो दशमलव चार आठ को किस तरीके से लिखा जा सकता है, फोर एट ये बार लगा हुआ है, देखिए बार जितनी संख्या रिपीट हो रही है उतनी ही संख्याओं पर बार लगता है। तो अड़तालीस बटे निन्यानवे क्या कॉमन आ रहा है, तीन से कट जाएगी, कितनी बार जाएगा, सोलह और तैंतीस, इसका मतलब कितना हो गया, सोलह डिवाइडेड बाई थर्टी थ्री। अट्ठारह पहले से ही है, अट्ठारह में जोड़ देंगे, अट्ठारह प्लस सोलह बटे तैंतीस कितना हो जाएगा, अठारह तीन चौवन हासिल पाँच, अठारह तीन चौवन और पाँच उनसठ, और डिवाइडेड सोलह ये जोड़ दिया और डिवाइडेड बाई थर्टी थ्री कितना हो जाएगा, छः सौ दस भाग तैंतीस, छः सौ दस भाग तैंतीस ऑप्शन दूसरा वाला। तो इस तरीके का रूप, यानी कभी-कभी यहाँ पे ये भी कह देते हैं कि इसको भिन्न के रूप में बदलिए या इसको साधारण संख्या के संख्यात्मक मान के रूप में बदलिए, तो इसी तरीके से इन प्रश्नों को आपको हल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब दे रखा है यदि जीरो दशमलव एक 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 डैश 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 का मान कितना हो, एक बटे नौ हो, तो दशमलव चार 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 को क्या मान होगा या किसके बराबर होगा। देखिए यह भी आपको समझा है, दशमलव एक एक क्या संख्या रिपीट हो रही है, यानी किससे लिखा जा सकता है, दशमलव एक बार, और इसका मतलब क्या हो जाएगा, एक बटे नौ। तो ये आपको समझ में आ गया कि एक बटे नौ यहाँ पर क्यों दे रखा है, इस तरीके से एक बटे नौ वैल्यू आ रही है। अब पूछा क्या है, दशमलव चार चार चार, ये वाली वैल्यू पूछी है, तो कैसे लिखा जा सकता है इसको, दशमलव चार और ये लगा दिया बार, क्या लिख सकते हैं इसको, चार बटे नौ। बस हमें इन सवालों के लिए कंसेप्ट को समझना है, यहाँ कैलकुलेशन करने की तो जरूरत है ही नहीं। आगे जो सवाल आएंगे जोड़ घटाने वाले, वहां थोड़ी कैलकुलेशन की जरूरत है, यहाँ तो कंसेप्ट से आपका काम पूरा बन जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है सवाल, दशमलव तीन पांच बार किस साधारण भिन्न के बराबर होगा। सबसे पहले ही देखो कि बार कौन सी संख्या पे लग रहा है, पांच पर लग रहा है ना कि तीन पे लग रहा है, यानी जीरो दशमलव तीन पांच बार। कैसे लिखेंगे भिन्न में, सबसे पहले ये संख्या हमने लिख ली, इसमें से जिस संख्या पर बार नहीं लग रहा है वो संख्या हमने घटा दिया, और नीचे क्या काम करेंगे, जिस संख्या पर यानी जितनी संख्या पे बार लग रहा है उतनी ही बार नीचे नौ, एक संख्या पे बार लगा है तो एक ही बार नौ लिख लिया, जितनी संख्या बची रह गई बार से उतने ही शून्य लगा दिए, नब्बे हो गया। क्या हो जाएगा, बत्तीस बटे नब्बे। अब देखिए यहाँ पे वैसे कॉमन संख्या आ रही है, दो से ये वाली संख्या भी कट रही है, दो से ये संख्या कट रही है, लेकिन आंसर इसी संख्या के रूप में दे रखा है, तो आंसर आपका यही हो जाएगा बत्तीस बटे नब्बे। नेक्स्ट, दशमलव चार पाँच छह को साधारण भिन्न में बदलना है, दशमलव चार पाँच छह। देखिए बार कहां पर है, दो संख्याओं पर है। इस सवाल को बहुत ध्यान से समझिए, इसी सवाल में यानी संख्या ये रखेंगे लेकिन बार को चेंज कर देंगे, उसका आंसर आपसे कमेंट सेक्शन में पूछूंगा मैं। देखिए यहाँ क्या काम करना है, सबसे पहले हमने संख्या लिख ली, अब जितनी संख्याओं पे बार है उनको छोड़कर बची जो संख्या रह गई वो संख्या हमने इसमें से घटा दी।
नीचे भाग में कितनी संख्याओं पे बार है, एक दो, तो दो बार नौ लिख लिया। बची हुई संख्या जो रह गई उतने हमने शून्य लगा दिए। क्या आंसर आ गया, चार सौ बावन डिवाइडेड बाई नौ सौ नब्बे। ये है ऑप्शन में, बिल्कुल ऑप्शन तीसरा वाला। एक सवाल आपके लिए है, दशमलव चार पाँच छः, और इसका आंसर आपको जो है बताना है कि Fraction में भिन्न में क्या लिखा जाएगा। कमेंट सेक्शन में आप इसका आंसर बताएंगे। केवल बस हमने बार को ही बदला है, संख्या सेम यही वाली रहने दी है। नेक्स्ट प्रश्न, अब यहां से हम प्रश्न जो देखते हैं वो इनके जोड़ने घटाने वाले सवाल देखेंगे। अब देखिए इस सवाल को हम क्या काम करेंगे, दो तरीके से आपको मैं करना सिखाऊंगा, जो तरीका आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से बना लेना। देखिए पहला जो तरीका है इसका तीन दशमलव दो, ये बार के रूप में लिखा हुआ है। तो अगर हम इसको डिटेल में लिखें, डिटेल का मतलब यह है कि इस तरीके से लिखें तो ये मान यही तो होंगे ऐसे करके। अब दूसरी संख्या कितनी दे रखी है, तीन दशमलव चार बार, तो इसको क्या लिखा जा सकता है, तीन दशमलव चार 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 चार, ये मतलब हो गया। पांच दशमलव दो बार, तो पांच दशमलव दो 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 ऐसे करके लिख लिया। अगर हम इनको जोड़ें, क्योंकि हमसे यहाँ पे सवाल को ऐड करा रहा है, जुड़वा रहा है, तो हम जोड़ें तो इनको इस तरीके से जोड़ लेंगे, तो दो और चार छः और दो आठ, ये भी आठ आ गया, ये भी आठ आ गया, यहाँ भी आठ आ गया, और ये दशमलव लग गया, और ये कितना हो गया, पाँच और तीन आठ और तीन ग्यारह। क्या देखो अब संख्या रिपीट देखो, आठ संख्या रिपीट हो रही है, तो क्या लिखेंगे, ग्यारह दशमलव आठ, और इस पर लगा दिया बार, ये हो गया आंसर। ये है एक तरीका। अगर हम इसके दूसरे वाले तरीके के बारे में बात करें, देखो कभी क-, पहले इसी में देख लो, कभी कभी ऐसा होगा कि यहां वाली संख्या ना डिफरेंट आ जाएगी। अगर आप इस तरीके से करेंगे हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे अभी हमें हासिल नहीं लेना पड़ा, अगर हासिल लेना पड़ेगा तो मे भी ऐसा हो सकता है कि जो सबसे लास्ट में जो आप संख्या लिखेंगे वो डिफरेंट आएगी, लेकिन बाद वाली जितनी भी संख्याएं होंगी वो रिपीट के रूप में आपको पता चल जाएंगी। तो उस आप एक संख्या को नेग्लेक्ट कर सकते हैं। आगे आने वाले सवाल में आपको ऐसी एक सवाल देखने के लिए मिलेगा। तो जितनी संख्या रिपीट हो रही होती है उतनी संख्याओं पे बार लगाते हैं। देखिए दूसरा तरीका जो है कितना लिखा हुआ है, तीन दशमलव दो बार, चार बार और पांच दशमलव दो बार। देखिए अब इस सवाल को दूसरे तरीके से कैसे करेंगे, दशमलव से जो इधर वाली संख्याएं हैं इनको एक साथ लिख लेंगे, तीन ये वाला, ये वाला तीन लिख लिया और ये वाला, ये एक साथ ऐड करेंगे और ये दशमलव के बाद वाली संख्याएं हैं इनको एक साथ ऐड करेंगे। कितना है? दशमलव दो, दशमलव दो प्लस दशमलव चार और प्लस दशमलव दो। देखिए ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी? पांच और तीन आठ और तीन ग्यारह हो गई। अब इसमें देखिए आपको ऐसा काम नहीं करना है कि आप इनको एक साथ जोड़ लो, जोड़ भी सकते हो, जोड़ने पे कोई दिक्कत नहीं है, आ जाएगा। लेकिन अभी यहां पर अगर हासिल आ जाएगा तो सवाल गलत बन जाएगा। आपको क्या काम करना है, इसको भिन्न के रूप में लिखना है। तो दो बटे कितना आ जाएगा? नौ। कितना हो जाएगा ये? चार बटे नौ, और ये कितना हो जाएगा? दो बटे नौ। जब हर समान होते हैं तब ऊपर वाली संख्या को डायरेक्ट जोड़ देते हैं। तो चार और दो छह और दो आठ, आठ बटे नौ हो गया। और आठ बटे नौ का मतलब क्या हो जाएगा? ग्यारह प्लस आठ बटे नौ यानी पॉइंट एट बार आठ बटे नौ। देखो पहले वाला सवाल जो हमने बताया था वो इस तरीके का सवाल था, तो वहां पर हमने क्या बताया था? पांच बटे नौ। तो पांच बटे नौ को इसको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है, ऐसे ही आठ बटे नौ को हम क्या लिख सकते हैं? पॉइंट एट बार। तो आंसर क्या जाएगा? ग्यारह दशमलव आठ बार। तो आप इन दोनों तरीके से, कहीं कहीं ये वाला तरीका बहुत कारगर है और कहीं कहीं आपको जब छोटी छोटी संख्याएं दे रखी होंगी तो ये वाला तरीका अच्छा लगेगा। दोनों ही तरीके बहुत अच्छे हैं, किसी भी तरीके से आप सवाल को बना सकते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न, इसमें क्या ऐड करने के लिए कह रहा है, तो कितना है? जीरो दशमलव तीन चार छह सात और छह सात पे बार दे रखा है। बार का मतलब वही संख्या रिपीट करनी है तो दो तीन बार लिख लेते हैं, लिख लिया। दूसरी संख्या क्या है? जीरो दशमलव एक तीन तीन और तीन, और लास्ट के जो दो तीन दे रखे हैं इन पर बार लगा हुआ है, तो यही संख्या हमने रिपीट करके लिख ली। अब हमें इसको ऐड कर देना है। ऐड करेंगे तो देखिए जिस सवाल का जिक्र हम पिछले सवाल में कर रहे थे, जिस बात का जिक्र, वो यहां पर लागू हो रही है। पहले देख लेते हैं जोड़ के क्या आ रहा है। सात और तीन दस, हासिल कितना हो गया? एक, छह और तीन नौ और एक दस, हासिल फिर से एक आ गया। सात और तीन दस और एक ग्यारह, हासिल फिर से हो गया छह तीन नौ और एक दस, सात तीन दस और एक ग्यारह, एक हासिल लगातार चल रहा है। छह तीन नौ और एक दस, सात तीन और सात तीन दस और एक ग्यारह, छह तीन और एक दस, हासिल जीरो, चार तीन सात और एक आठ, तीन और एक चार, और ये दशमलव और ये शून्य। अब देखो यहां पर ये हमने तीन चार पांच संख्या, तीन चार बार संख्या इसलिए लिखी है कि हमें ये पता चल जाए कि रिपीट कौन से वाले डिजिट हो रहे हैं। तो देखिए रिपीट क्या हो रहा है, zero one zero one zero one, ये रिपीट हो रहा है। लास्ट के डिजिट को हम जो है नेग्लेक्ट कर देते हैं। नेग्लेक्ट का मतलब ये है कि हमें लास्ट के डिजिट से ये कंफर्म नहीं करना है, हमें ये देखना है कि जो संख्या रिपीट हो रही है उन पे बार लगाना है। तो क्या है, दशमलव चार और ये आठ और जीरो वन, फिर zero one zero one zero one. यदि अगर हम यहाँ किसी वजह से दो बार और लिख दें छह।
तीन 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 और तीन। अब अगर हमने इसको ऐड कर दिया कितना हो गया, सात और तीन दस, जीरो हासिल एक हो गया, छह और तीन नौ और एक दस हासिल एक हो गया, सात तीन दस और एक ग्यारह, हासिल कितना हो गया, छह तीन नौ और एक दस, जीरो हासिल फिर एक। तो देखिए यहाँ की संख्या फिर बदल जाएगी। तो इस तरीके से लास्ट वाले जो डिजिट्स हैं एक या दो को उनको नेगलेक्ट करते चले जाते हैं, बस ये देखने के लिए कि कौन से डिजिट्स जो है वो रिपीट हो रहे हैं उनको लेते हैं। अब जो डिजिट रिपीट हो रहे हैं उन पर हम लगा देंगे बार। आंसर आ गया यही वाला दशमलव चार आठ जीरो वन, ऑप्शन दूसरा वाला। ठीक, तो इस तरीके से इन सवालों को आपको ऐड करने वाले सवालों को ऐसे हल करना है। देखिए नेक्स्ट सवाल जो है ये आपका घटाने वाला है, इसको भिन्न वाले तरीके से देखते हैं कैसे करेंगे। कितना लिखा है, तीन दशमलव छह आठ बार माइनस, तो देखिए सबसे पहले इसको ही देख लेते हैं। तीन दशमलव छह आठ बार में से छह आठ को कैसे लिखा जा सकता है, यानी दशमलव छह आठ को कैसे लिखा जा सकता है, ये sixty eight divided by ninety nine. ऐसे ही इसमें two point seven nine बार में पॉइंट सेवन नाइन बार को कैसे लिखा जा सकता है, seventy nine divided by ninety nine. अब देखिए अगर तीन में से हमने दो घटा दिए तो कितना बचा, एक बचा। और यहां देखें sixty eight divided by ninety nine minus seventy nine divided by ninety nine, हर समान है, घटा देंगे कितना आ जाएगा, ग्यारह बटे निन्यानवे माइनस का, यानी एक में से माइनस का ग्यारह बटे निन्यानवे घटा देंगे तो निन्यानवे के निन्यानवे में से ग्यारह गए, अट्ठासी बटे निन्यानवे। अट्ठासी बटे निन्यानवे को हमें बार में बदलना है, तो जितनी बार नीचे नौ लिखा होता है तो मतलब उसी संख्या पर हमें उतनी बार बार लगाना होता है। दशमलव लगा दिया और ये लगा दिया चिन्ह और आंसर, बस इतना काम। ऑप्शन तीसरा वाला। आपको मैंने दो तरीके बताए हैं, इस तरीके से भी आप कर सकते हैं और संख्या किस तरीके से three point six eight six eight six eight ऐसे करके, और इसमें से कितना two point seven nine seven nine seven nine, ये सीधे सीधे घटा के ऐसे भी कर सकते हैं। जो तरीका आपको अच्छा लग रहा है दोनों में से कोई से तरीके को आप फॉलो कर सकते हैं, आंसर आपके सेम ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीरो दशमलव चार बार का वर्गमूल ज्ञात करें। देखिए सबसे पहले हम ये जो संख्या दे रखी है कितनी, जीरो दशमलव चार बार, बार को हटाएं तो किस तरीके से लिख सकते हैं, चार बटे नौ। संख्या हो गई आपकी चार बटे नौ। अब कह रहा है इसका वर्गमूल, यानी चार बटे नौ, वर्गमूल का मतलब क्या होता है, ये रूट वैल्यू निकलवा रहा है इसकी। तो रूट वैल्यू चार कितने का वर्गमूल है, दो का, और नौ कितने का है, तीन का। ये भिन्न के रूप में आ गया, ये आंसर होना चाहिए था। अगर भिन्न में ऐसे दिखाई देता तो ये भी आंसर था, लेकिन इस तरीके का ऑप्शन नहीं है, बार में सारे ऑप्शन दे रखे हैं, तो हम इसको भाग करेंगे तीन से, क्योंकि हम चिन्ह तभी लगा सकते हैं ये बार वाला जब नीचे संख्या नौ हो, और कोई भी संख्या हो तो बार तब तक नहीं लगेगा। तो क्या काम करेंगे, तीन से दो को भाग करो, देखिए कितना आएगा, भाग जाएगी नहीं, छोटी संख्या है, दशमलव लगाएंगे जीरो तो तीन छह अठारह, दशमलव छह, फिर दो बचा दशमलव छह, यानी यही आता रहेगा, ये वाली वैल्यू आती रहेगी। अब इसको हम कस्टमाइज करेंगे, कितना हो जाएगा, छह बटे नौ आंसर, सिर्फ इतना का। अब देखिए या तो आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा और इस तरीके से देखने के लिए नहीं मिलेगा, तो कितना हो जाएगा बार, यानी ये भी आंसर बन जाएगा और ये भी आंसर बन जाएगा। अभी के ऑप्शन में क्या आंसर दे रखा है, ये वाला। तो इस तरीके से अगर किसी भी संख्या का वर्गमूल का सवाल आएगा तो ऐसे बना लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, देखिए अब इस सवाल में क्या कर रखा है कि यहाँ पे सरलीकरण के रूप में सवाल दे दिया, तो कोई बात नहीं है। जीरो दशमलव एक बार और उसका स्क्वायर, जीरो दशमलव एक बार और उसका स्क्वायर तो बाद, बाद की बात है। देखो इसको क्या लिखा जा सकता है, एक बटे नौ, इसको वन बाई नाइन लिखा जा सकता है। अगर वन बाई नाइन का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन बाई एट्टी वन, ये आ गया। अब आगे ये वाली वैल्यू जो दे रखी है, ये वाली वैल्यू, इसको अगर हम हल करें, इस वाली वैल्यू का मान कितना आ गया, वन बाई एट्टी वन, इसको छोड़ दिया। इसको अगर हम हल करें तो क्या बनेगी बात, देखते हैं कितना लिखा हुआ है, वन माइनस नाइन और ब्रैकेट में जीरो पॉइंट ये। देखिए पहले ब्रैकेट को हल करेंगे तो इसको देख लेते हैं, ये वाली वैल्यू को, इसका मतलब कितना आ जाएगा, सिक्सटीन माइनस जिस संख्या पे बार नहीं है वो संख्या हमने घटाएंगे, और जितनी संख्या पे बार है उतनी बार नीचे नौ लिख लिया, और जिस पर बार नहीं है उतनी बार हमने शून्य लगा दिया। कितना आ गया, पंद्रह बटे नब्बे, कितना हो गया, एक बटे छह, पंद्रह छक्का नब्बे, एक बटे छह। इस वाली वैल्यू का मतलब कितना हो गया, एक बटे छह, यानी वन माइनस नाइन और वन बाई सिक्स का स्क्वायर, वन माइनस नाइन और ये कितना हो जाएगा, one by six multiply one by six, यानी छत्तीस भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, और ये कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः, कितना आ गया, one minus one by four, ये कितना हो गया, चार एकन चार, कितना आ गया, एक घटा दिया तीन बटे चार, यानी इस वाले वैल्यू का मान यहां से यहां तक कितना आ गया, तीन बटे चार। ये कितना था, एक बटे इक्यासी, एक बटे इक्यासी साथ में गुणा का चिन्ह है, बीच में कुछ नहीं था, और ये कितना आ गया, तीन बटे चार। कैलकुलेट करेंगे कितनी बार जाएगा, सत्ताईस तीन इक्यासी और सत्ताईस चौका एक सौ आठ, वन जीरो एट। ऑप्शन कौन सा वाला बनेगा, दूसरा वाला।
सेकंड ऑप्शन। तो सिंप्लीफिकेशन में अगर इस तरीके का कोई भी क्वेश्चन आए, अब देखो कभी कभी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, क्योंकि अगर ब्रैकेट में सवाल दे रखा हो और बीच में अगर इसी सवाल में हम बात करें कुछ इस तरीके से दे देता ऐसे करके, तब ये बार नहीं है। बार तभी लगेगा अगर बीच में कोई भी चिन्ह आ गया, प्लस का, माइनस का, गुणा का या भाग का, तो वो चिन्ह बार का नहीं बनेगा, वो चिन्ह जो है रेखा ब्रैकेट, रेखा कोष्टक का बन जाएगा। तो ये छोटी छोटी बात है, इसको ध्यान रखना है कि बार तभी आएगा कि बार किसी डिजिट पर होगा, सीधी सी बात ये याद रखना है। अगर बीच में कोई चिन्ह आ गया माइनस प्लस कुछ भी, तब वो क्या बन जाता है, रेखा कोष्टक बन जाता है। और दूसरी बात, बार जैसे चार दशमलव पांच, तो बार जो लगेगा हमेशा दशमलव के बाद वाली संख्या पर लगेगा। ये वाला संख्या पर बार अगर नहीं लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या है, ये आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे कि दशमलव से पहले अगर किसी संख्या पर इस तरीके से रेखा खींची हुई है तो उसका मतलब क्या होता है। मैं आपके कमेंट्स का इंतजार करूंगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है, ये आपको पता होनी चाहिए। तो आपके आंसर का मुझे इंतजार रहेगा। ये दो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह और क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इन क्वेश्चन के आंसर आपको जो है कमेंट सेक्शन में बताने हैं। आप उम्मीद कर रहा हूं कि आप कर लेंगे, क्योंकि ये मैंने जो है इस तरीके के सवाल आपको करा रखे हैं। यहाँ पर दशमलव है, इसमें यहाँ दशमलव है और ये यहाँ पर दशमलव है, बाकी क्लियर है। तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही रहने देते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये जो Fraction वाले यानी दशमलव वाले सवाल थे आपने बहुत अच्छे से सीख लिए होंगे। आज की क्लास में बस इतना ही, धन्यवाद।